What's up guys, welcome to my channel. तो थ्योरम है any two eigenvectors corresponding the two distinct eigenvalues of an orthogonal matrix are orthogonals. ये हमने इसका प्रूव करना है कि दो अगर eigenvectors हैं उनके करस्पॉन्डिंग दो आइगन वैल्यूज़ हों तो वो भी orthogonal ही होंगी। orthogonal matrix में क्या होता है कि ए ट्रांसपोज मैट्रिक्स है उसको ए से मल्टीप्लाई कर दिया जाए तो आंसर आइडेंटिटी आता है। तो यहाँ आइगन वैल्यूज़ की डेफिनेशन के मुताबिक हम सबसे पहली लाइन जो लिखी है वन और टू इक्वेशंस को, अब दो आइगन वैल्यूज़ लेनी है वी वन और वी टू। वैसे जो डेफिनेशन होती है ना आइगन वैल्यू की वो ये है कि A V is equal to lambda V. If A be a matrix of order n by n and lambda be eigenvalue of A, तो हम लिख सकते हैं कि A V is equal to lambda V. अब यहाँ पे हमने दो आइगन वेक्टर्स कंसिडर करने हैं तो A V one lambda V one कह दिया, A V two lambda two V two का नाम दे दिया। क्यों लिख दिया? क्योंकि हम दो आइगन वेक्टर्स ले रहे हैं, दो आइगन वैल्यूज़ लेंगे। वैसे आइगन वैल्यूज़ की डेफिनेशन के मुताबिक लिखते हैं हम A V is equal to lambda V. तो अब क्या किया नेक्स्ट स्टेप में, अब हमने इन पे ट्रांसपोज लिया है। तो पहले वाली दो को वन और टू का नाम दे दिया था। अब नेक्स्ट हम अगर इसका ट्रांसपोज लें, V transpose A transpose lambda one as it is, क्योंकि लैम्डा तो कांस्टेंट जनरेट होता है ना वो orthogonal matrix से, तो इस पर तो हम ट्रांसपोज नहीं लेते, वी वन ट्रांसपोज, तो V two transpose A transpose lambda two V two transpose, ये आ गई थर्ड और फोर्थ इक्वेशन। ये वन और टू से ही बनाई हैं, इनका जस्ट ट्रांसपोज लेने के बाद। अब मल्टीप्लाई करेंगे इनको, तो वी ट्रांसपोज ए ट्रांसपोज अगर इस इसके साथ किया जाए इसको वन के साथ, तो ये क्या बनेगा ए वी वन और ये बनेगा, अब इसकी इस साइड पे ये है lambda one lambda two V one V two transpose, four और वन को फोर और वन को कंपेयर किया तो ये आ गया। अब इसी तरह हम इसमें लिख सकते हैं, आपको पता है यहाँ पे ए ट्रांसपोज ए है तो ये किसकी इक्वल आ जाता है आइडेंटिटी। orthogonal matrix के मुताबिक इनका आंसर क्या होता है आइडेंटिटी। मीन्स हम कह सकते हैं कि ए ट्रांसपोज ए इक्वल होता है आइडेंटिटी मैट्रिक्स के। तो V transpose as it is और इसकी जगह पुट किया आइडेंटिटी और V one as it is. यहाँ पे lambda one lambda two as it is, V two transpose V one इसको भी एज इट इज़ लिखा। अब ये वैल्यू इधर पॉजिटिव है, अगर इसको इस साइड पे ले आए तो ये क्या हो जाएगी माइनस पहली value V two transpose identity V one minus lambda one lambda two V two transpose V one आ गया। अब इन दोनों में V two transpose V one V two transpose V one common है, कॉमन ले लिया तो यहाँ बच गया one minus lambda one lambda two, यहाँ इक्वल टू ज़ीरो आ गया। तो अब यहाँ से अब हमने एक मैट्रिक्स पढ़ा हुआ है, ये यहाँ पे एक थ्योरम है, उसकी स्टेटमेंट के हिसाब से हमने लैम्डा टू को वन लिखा है। वो थ्योरम क्या है कि if lambda is an eigenvalue of an orthogonal matrix, उसका मॉड क्या होता है, वन होता है। तो अब इस वन को असल में हमने लैम्डा टू में चेंज करना है। हमने वही थ्योरम अप्लाई करते हुए कहा कि अगर लैम्डा आइगन वैल्यू है orthogonal matrix की तो इसका मॉड क्या होगा, वन होगा। मॉड का जब स्केयर लेंगे तो लैम्डा स्केयर का square is equal to one आ जाएगा। तो इस वन की जगह पुट कर सकते हैं लैम्डा टू का square minus lambda one lambda two, बाकी V two transpose V one equal to zero as it is. अब इन दोनों में से क्या कॉमन ले सकते हैं, लैम्डा टू को, तो यहाँ पे बाकी एक लैम्डा टू बच गया माइनस लैम्डा वन, ये वैल्यू एज it is. तो यहाँ से हम लिख सकते हैं कि ये क्या होगी, लैम्डा टू और lambda two minus lambda one not equal to zero, because क्यों, क्योंकि लैम्डा टू लैम्डा वन के इक्वल नहीं है, दो डिफरेंट आइगन वैल्यूज़ हैं, बराबर नहीं है, तो ये नॉट इक्वल टू जीरो है। तो बाकी जो वैल्यू बचती है, अगर लैम्डा वाली value not equal to zero आई थी तो उसके साथ V two transpose V one multiply हो रहा था, वो इक्वल आ गया जीरो के। तो इससे हमें क्या पता चला कि we to और we one, ये इनको आइगन वैल्यूज़ में हम लिखते हैं, eigenvalues equal to zero and V one and V two are orthogonal vectors. ये क्या है, orthogonal वेक्टर्स हैं। वी टू वी वन दोनों आइगन वैल्यूज़ क्या आ गई, जीरो के इक्वल। ये आइगन वैल्यूज़ को इस तरह लिखा जाता है इस सिंबल के साथ, तो ये eigenvectors हैं। यही था इसका प्रूफ। अगर इसमें इससे रिलेटेड कोई भी क्वेश्चन हो तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।